देखिए हमारा पेपर है परफॉर्मेंस मैनेजमेंट PM, और इस पेपर में first of all how that paper is going to be assessed. So as the other papers, हमारे पास तीन घंटे का पेपर है और कुछ रीडिंग टाइम्स हमारे पास अवेलेबल होता है। तमाम क्वेश्चंस हमारे पास कंपलसरी होते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग क्या है हमारे पास कि जो क्वेश्चंस आपके पास आएंगे उसमें न्यूमेरिकल्स भी होंगे और नैरेटिव क्वेश्चंस भी होंगे। Theory is very important in every ACCA paper. So यहाँ पर भी हमारे लिए थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ साथ हमारे लिए न्यूमेरिकल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके पास फार्मूला शीट भी होगी जिसमें कुछ फार्मूलाज आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, नेसेसरी जो फार्मूलाज होते हैं। और सेक्शन ए आपके पास like other ACCA papers 15 OTQs worth 2 mark each. So हमारे पास जो पहले 30 मार्क्स हैं वो belongs to section A and this is from the entire syllabus. Syllabus का कोई भी एरिया यहाँ पर टेस्ट किया जा सकता है in section A. While section B comprises of 3 case style questions जिन्हें हम OT case कहते हैं, और हर एक इंडिविजुअल क्वेश्चन में हमारे पास 5 OTQs होते हैं और उसमें दो नंबर एक OTQs के हमारे पास होते हैं। तो 2 marks multiply by 5, each question is worth 10 marks. So 10 multiply by 3, ये सेक्शन भी हमारे पास 30 मार्क्स का है जिसमें तीन डिफरेंट क्वेश्चन हमसे पूछे जाएंगे। अच्छा, यहाँ पर भी जो 5 क्वेश्चंस आते हैं एक उसमें एक ओटी केस में, तो उसमें न्यूमेरिकल भी होंगे और उसमें डिस्कर्सिव एलिमेंट भी होगा। हम इसे अभी सीबी प्लेटफॉर्म पे डिस्कस करते हैं। सेक्शन सी हमारे पास there are only 2 questions, constructive response question, और ये जो एरिया है ये यूजुअली कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं हमारे पास, जैसे decision making techniques, budgeting and control that is variances, and performance measurement area. ये यहाँ से यूजुअली दो सवाल नॉर्मली बनाए जाते हैं। अभी जो एग्जाम हुआ है लास्ट, उसमें परफॉर्मेंस मेजरमेंट का एक 20 मार्क का क्वेश्चन था और जो अदर वे अराउंड था वो हमारे पास वेरिएंसेस का सवाल था 20 मार्क्स का। PM का जो पेपर आता है वो बाकी पेपर्स के मुकाबले में थोड़ा सा टफ कंसिडर किया जाता है, लेकिन अगर हम लास्ट अटेम्प्ट की बात करें या लास्ट से लास्ट अटेम्प्ट की बात करें तो जो पासिंग स्कोर है वो अच्छा हो चुका है, थोड़ा सा बेहतर हो चुका है और पासिंग रेशियो 40% तक आ चुका है, जो कि प्रीवियसली थोड़ा सा वीक था, लाइक 36 37 अराउंड। थोड़ी सी इंप्रूवमेंट आई है इस पेपर के अंदर।
सेक्शन ए और सेक्शन बी कहीं से भी आ सकता है, लेकिन हम सेक्शन बी में भी कुछ टॉपिक जो है ना वो स्पॉट कर सकते हैं कि ये कहाँ से आते हैं as we see the syllabus. Exams requirement ये है कि इस पेपर को पास करने के लिए आपके पास जो टेक्निक्स रिक्वायर्ड हैं, जो candidate should be able to number one identify and discuss the information systems and developments in technology required for the organization to manage and measure performance. कुछ theoretical topics हैं हमारे पास which are based on information, data, information system, changes in technology, what kind of information system is available for management to take decisions. ये जो एरिया है ये ज़्यादातर आपके पास सेक्शन ए में टेस्ट होता है, इसमें से कुछ OTQs आते हैं। उसके बाद हमारे पास है सेक्शन बी, जिसके अंदर हम cost and management accounting techniques पे बात करेंगे, specially those techniques which are called modern management accounting techniques. यहाँ पर हमारे पास जो तीन चार एरियाज हैं उसमें से one of the area is activity based costing, another is target costing, life cycle costing. किसी भी एक एरिया के ऊपर सवाल बन सकता है, कॉम्बिनेशन में सवाल बन सकता है, like target costing and life cycle costing पर सवाल बन सकता है, एक्टिविटी बेस्ड और उसके साथ कुछ मिलाकर सवाल बन सकता है, एंड इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट अकाउंटिंग। तो जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग की मॉडर्न टेक्निक्स हैं उसके ऊपर सेक्शन बी में सवाल नॉर्मली बनता है। सेक्शन सी में हमारे पास डिसीजन मेकिंग का टॉपिक है। डिसीजन मेकिंग के टॉपिक में हमारे पास वैरायटी ऑफ इश्यूज हैं, जिसके अंदर cost volume profit analysis, break even techniques है, रेलेवेंट कॉस्टिंग है, मेक और बाय डिसीजंस हैं, इसके अलावा रिस्क एंड अनसर्टेनिटी है, जो कि नॉर्मली सेक्शन बी या सेक्शन सी में आ सकता है। सिमिलरली हमारे पास बजट्स हैं इस टॉपिक के अंदर, जिसके अंदर हम कुछ क्वांटिटेटिव टेक्निक्स बजट की पढ़ेंगे। प्रीवियसली आपने हाई लो मेथड पढ़ा हुआ है, रिग्रेशन कोरिलेशन पढ़ा हुआ है, टाइम सीरीज पढ़ा हुआ है, तो वो चीज़ें यहाँ पर हमें दोबारा यूजफुल रहेंगी। हाई लो मेथड है, रिग्रेशन कोरिलेशन है, टाइम सीरीज एनालिसिस है, और एक नई टेक्निक यहाँ पर हम पढ़ेंगे लर्निंग कर्व टेक्निक, जो कि बजटिंग के अंदर इस्तेमाल होती है। बजट्स बनाएंगे हम, आ, हम फिक्स और फ्लेक्स बजट को डिस्कस करेंगे। हम नॉर्मली फंक्शनल बजट्स नहीं बनाएंगे, वो एफ टू में कवर होता है। यहाँ पर हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ बजटिंग के ऊपर कि एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग क्या होती है, इंक्रीमेंटल क्या होती है, रोलिंग बजट क्या होती है, डिफरेंट बजट्स की क्या क्या यूजफुलनेस होती है। और उसके बाद हमारे पास कंट्रोल टेक्निक के अंदर हम स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का सिस्टम जो पढ़ेंगे तो वेरिएंसेस पढ़ेंगे। अब वेरिएंसेस जो है एफ टू में बेसिक वेरिएंसेस कवर हो चुके हैं, तो यहाँ पर एडवांस वेरिएंस पढ़ाए जाएंगे, जिसके अंदर मटेरियल का मिक्स वेरिएंस पढ़ाया जाएगा, और मटेरियल का यील्ड वेरिएंस पढ़ाया जाएगा। सिंपल मटेरियल वेरिएंस हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इस तरह सेल्स मिक्स वेरिएंस पढ़ाया जाएगा, यील्ड वेरिएंस पढ़ाया जाएगा, प्लानिंग एंड ऑपरेशनल वेरिएंसेस एक नया टॉपिक है वो पढ़ाया जाएगा कि जी प्लानिंग वेरिएंसेस क्या होते हैं और ऑपरेशनल वेरिएंसेस क्या होते हैं। जो ट्रेडिशनल हमने वेरिएंसेस पढ़े हैं मटेरियल के, लेबर के, ओवरहेड्स के, सेल्स के, वो सब हमें प्री रिक्विजिट हमारे पास उसकी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। नेक्स्ट सेक्शन में हमारे पास है performance measurement. This is one of the most important topic, यानी कि हर पेपर में आपके पास एक सवाल परफॉर्मेंस मेजरमेंट में से आता है जिसके अंदर डिफरेंट इश्यूज है हमारे पास, और यहाँ हम financial ratios, ratios and non financial performance के बारे में पढ़ेंगे और उसके कुछ मॉडल्स हैं जैसे बैलेंस स्कोर कार्ड, कार्ड मॉडल है, बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल है, वो इस तरह के मॉडल्स कुछ हम पढ़ेंगे जिसके बारे में सवाल आ सकता है। Last is you have to demonstrate required employability and technology skill. CB exam आपको अटेम्प्ट करना है तो उसकी फंक्शनैलिटी आपको आनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि जी वर्ड प्रोसेसर और एक्सेल वगैरह कैसे इस्तेमाल किया जाता है, जो भी मार्केट में टेक्नोलॉजी की स्किल्स आपको नीडेड हैं, और ख़ास तौर पे जो सीबी पोर्टल है आपका उसको एक्सेस करके आप देखेंगे कि उसमें क्या-क्या फंक्शन है, नेविगेशन वगैरह क्या है, उसको कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। अब ये जो सिलेबस एरिया यहाँ पर हमें हमारे पास है, इसको हमने पा-, अ, डिफरेंट सेक्शंस के अंदर हाईलाइट किया हुआ है। पहला सेक्शन थ्योरी का है हमारे पास जिसके अंदर इंफॉर्मेशन सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे हम, दूसरा मैनेजमेंट अकाउंटिंग टेक्निक्स है, तीसरा डिसीजन मेकिंग है, चौथा बजटिंग एंड कंट्रोल है, पांचवा, अ, परफॉर्मेंस मेजरमेंट है और छठा हमारे पास एम्प्लॉयबिलिटी एंड टेक्नोलॉजिकल स्किल्स है। ये कोई हमारे पास सिलेबस टॉपिक नहीं है, this is just the technique जो हमें पेपर के अंदर अप्लाई करनी होती है। प्री रिक्विजिट इसका है हमारे पास एफ टू, एफ टू से कुछ टेक्निक्स हमारे पास आएंगी एफ फाइव में, और एफ फाइव से आगे हम जाएंगे ए पी एम के अंदर। तो ये पेपर ए पी एम के लिए जो ना बेसिक पेपर का काम करेगा और इसके लिए एफ टू बेसिक पेपर का काम करता है। एफ टू में कुछ टेक्निक्स हमारे पास थी, जैसे सिंगल लिमिटिंग फैक्टर हमने पढ़ा था, उस सिंगल लिमिटिंग फैक्टर के अगेंस्ट हम मल्टीपल लिमिटिंग फैक्टर पढ़ेंगे। लीनियर प्रोग्रामिंग की टेक्निक है मल्टीपल लिमिटिंग फैक्टर। इसी तरीके से basic break even, basic break even analysis हम पीछे पढ़ चुके हैं, यहाँ multi product break even analysis पढ़ेंगे। तो जो जो टेक्निक्स एफ टू में पढ़ाई जा सकी, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग हम वहां पर पढ़ चुके हैं, यहाँ पर हम एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग पढ़ेंगे। वहां पर बजट्स हम फंक्शनल पढ़ चुके हैं, यहाँ पर बजटिंग के हम टाइप्स के ऊपर बात करेंगे। इसी तरीके से डिफरेंट टॉपिक्स। तो प्री रिक्विजिट कॉस्ट अकाउंटिंग की बेसिक नॉलेज यहाँ पर काफी ज्यादा स्टूडेंट को हेल्प आउट करती है। अब थोड़ा सा डिटेल में अगर हम फोकस करें डिफरेंट सिलेबस एरियाज को, सो सिलेबस एरिया ए, Begins by focusing on the information needs, technologies and system required by organization to manage and measure performance in the modern competitive environment. देखें आजकल मैनेजमेंट अकाउंटिंग का जो फंक्शन है, वो जो ट्रेडिशनल फंक्शन है उसके साथ अगर देखा जाए तो उसमें इंफॉर्मेशन का एक बड़ा रोल आ चुका है। जैसे आप लोगों ने एक टर्मिनोलॉजी सुनी होगी बिग डेटा। तो आजकल बिग डेटा पे बड़ी बात की जाती है कि एक ऐसा डेटा जो कि नए सिस्टम के अंदर आता है, उसके अंदर तीन वीज होते हैं, वेलोसिटी, इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, वैरायटी होती है, वॉल्यूम होता है, तो how to handle those data. तो मैनेजमेंट अकाउंटिंग को जो डिसीजंस लेने हैं तो यहाँ पर आपको पढ़ाया जाएगा कि किस तरह से मैनेजमेंट अकाउंटिंग सिस्टम में डिसीजन मेकिंग में इंफॉर्मेशन का क्या रोल है, इंफॉर्मेशन सिस्टम का क्या रोल है, क्या क्या टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आ चुकी हैं, वो यहाँ पर पढ़ाया जाएगा। तो it's entirely the theoretical area. Next हमारे पास एक बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है और वो है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग में जो एडवांसमेंट्स आई हुई हैं, स्पेशलाइज्ड टेक्निक्स आपको यहाँ पे पढ़ाई जाएंगी, जिसके अंदर हमारे पास थ्रूपुट अकाउंटिंग है एक topic which is a new one. इसी तरह से टारगेट कॉस्टिंग टेक्निक्स है, इसी तरह से लाइफ साइकिल कॉस्टिंग है, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट है, जस्ट इन टाइम है। ये कुछ मॉडर्न टेक्निक्स आपको पढ़ाई जाएंगी कि ये किस तरह से आजकल दुनिया में इस्तेमाल की जाती है। डिसीजन मेकिंग में एज आई टोल्ड यू कि हम कुछ टॉपिक्स ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जैसे सिंगल लिमिटिंग फैक्टर हम पढ़ चुके हैं, प्राइसिंग डिसीजन एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मेक और बाय डिसीजन विद और विदाउट लिमिटिंग फैक्टर, और फिर एंड में हम डिस्कस करेंगे रिस्क की क्या-क्या टाइप्स होती हैं, रिस्क को कैसे असेस किया जाता है, डिसीजन ट्री वगैरह, इस तरह के टॉपिक्स पढ़ेंगे। Syllabus D is related with budgeting, जिसके अंदर हम प्लानिंग के डिफरेंट तरीके डिस्कस करेंगे, बजटिंग की टेक्निक्स पे बात करेंगे, बजट का ह्यूमन बिहेवियर पर क्या असर पड़ता है, सही है। उसके बाद हम यहाँ पर बात करेंगे कंट्रोल्स के ऊपर और फिर वेरिएंस एनालिसिस के ऊपर बात करेंगे। यहाँ पर हमारे पास आएगा परफॉर्मेंस मेजरमेंट। इसमें जो फाइनेंशियल रेशोज हैं वही फाइनेंशियल रेशोज हैं जो हम एफ टू में, एफ थ्री में, एफ सेवन में, एफ नाइन में पढ़ चुके होते हैं नॉर्मली। और यहाँ पर अब हम फाइनेंशियल के साथ साथ नॉन फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स पे भी बात करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं ग्रॉस प्रॉफिटेबिलिटी का क्या इम्प्लीकेशन होती है, net profitability, current ratio, quick ratio, ये तो फाइनेंशियल मेजर्स हो गए। लेकिन non financial measures for example customer satisfaction को आपको मेजर करना है।
या एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड कुछ परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं, जैसे एम्प्लॉय का टर्नओवर रेट है, इसी तरीके से न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट है, तो वो एरियाज जो यूजुअली फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अवेलेबल नहीं होते, बट they are और those areas are very important for the success of any organisation, उस पर हम बात करेंगे। और we should know कि आप अगर आपको किसी कंपनी को इम्प्रूव करना है तो how you can improve your financial indicators, how you can improve your non financial indicators. और अगर कोई चेंजेस आ रही हैं with the passage of time तो उसके ऊपर आपको कंपनी की परफॉर्मेंस को असेस करना पड़ेगा। यहाँ पर हम प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर भी बात करेंगे, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर भी बात करेंगे कि उनकी परफॉर्मेंस को कैसे असेस किया जाता है। अलॉन्ग विद हम डिविजनल स्ट्रक्चर्स पे बात करेंगे कि अगर एक डिविजनल स्ट्रक्चर बना दिया जाता है तो हर डिवीजन की परफॉर्मेंस को कैसे मेजर किया जाएगा, इंक्लूडिंग आर ओ आई क्या होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कैसे निकालते हैं, रेजिडुअल इनकम कैसे निकालते हैं। और फिर जब डिवीजन आपस में एक दूसरे के साथ काम करते हैं तो आपस में जब एक दूसरे को बेचते हैं तो टाइम सीरीज का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है कि टाइम सीरीज इस दफा एक पेपर में 20 मार्क्स का जो टॉपिक असिस्ट किया गया इस सेक्शन से वो टाइम सीरीज को बेस बनाकर किया गया। डिविजनल से भी कुछ सवाल एमसीक्यूज में आए, लेकिन मेनली जो सेक्शन सी में सवाल आया that was based on time series analysis. अच्छा, अब as far as the preparation is concern, तो प्रिपरेशन के बारे में जो गाइडेंस हमारे पास अवेलेबल है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपको पूरा सिलेबस कवर करके जाना होता है, ताकि किसी भी सेक्शन से कहीं से भी एग्जामिनर अगर आपसे कुछ पूछता है तो आपको वो इजीली एड्रेस करना है। थ्योरी भी कवर करनी है, न्यूमेरिकल भी कवर करना है, तो आपका फोकस जो है अपना सिलेबस और स्टडी गाइड के ऊपर होना चाहिए। जो कुछ पेपर में आएगा वो सिलेबस और स्टडी गाइड के अंदर से कवर किया जाता है। अच्छा, इन डेप्थ आपको जाना है, हर टॉपिक को उसकी डेप्थ में कवर करना है। अगर आप किसी टॉपिक को ऊपर ऊपर से कवर करके जाएँगे तो अल्टीमेटली फिर आपके लिए प्रॉब्लम ये हो सकता है कि हो सकता है आपसे क्वेश्चन प्रॉपरली आप एड्रेस ना कर सकें। प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको पास पेपर्स को प्रैक्टिस करना है, सीबी प्लेटफॉर्म पे जो आपके पास क्वेश्चंस अवेलेबल हैं उनको प्रैक्टिस करना है। इसी तरीके से एक बड़ा इंपॉर्टेंट एरिया है हमारे पास, वो है दी टेक्निकल आर्टिकल्स। ACCA की वेबसाइट पर जितने भी पीएम से रिलेटेड टेक्निकल आर्टिकल्स हैं वो हर टॉपिक के साथ आपको लाजमी स्टडी करने हैं, क्योंकि उसमें आपके पास वो तमाम चीजें मौजूद होती हैं जो आपके पास यूजुअली नॉर्मली समटाइम्स किताब के अंदर भी अवेलेबल नहीं होती। Technical articles are very important. Last में दे सेज that कि आपके पास जर्नल बिजनेस एनवायरनमेंट की भी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, लाइक मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन के क्या प्रॉब्लम्स हैं, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि जब आपको कोई सिनेरियो बनाकर दिया जाएगा किसी भी कंपनी के बारे में, अगर आप उस बिजनेस की नो how रखते हैं, सपोज जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक एयरलाइन की परफॉर्मेंस मेजरमेंट के बारे में कहा जाता है, तो इसके फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल इंडिकेटर्स अगर आपको असेस करने हैं और आप अगर जानते हैं किसी एयरलाइन के बारे में, किसी होटल के बारे में, तो आप बहुत सारे इंडिकेटर्स पहले से आपको पता होंगे। लाइक फॉर एग्जांपल अगर एक एयरलाइन है तो आपको पता होगा कि एयरलाइन में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है टाइम पर आना और टाइम पर जाना। अराइवल टाइम और departure time is very important. Customer satisfaction level, food की क्वालिटी, प्राइसिंग, ये सारी चीज़ें बड़े मैटर करती हैं। इसी तरह होटल बिजनेस में आपके मेन्यू में नई नई रेसिपीज होनी चाहिए, कस्टमर सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए, आपका सर्विंग टाइम, आपका स्टाफ जो है उसकी कर्टेसी कैसी है। तो सर्विस सेक्टर वैसे भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सर्विस सेक्टर में जो टेक्निक्स अप्लाई होती हैं तो वहां पर हमें देखना है कि कौन-कौन से इंडिकेटर्स हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जितनी ज़्यादा आपके पास बिजनेस की अवेयरनेस होगी उतना ही आपको एक फ़ायदा मिलता है कि आप उसको यूटिलाइज कर सकते हैं और इजीली यहाँ पर काम कर सकते हैं। अच्छा, ये तो बात हो गई आपके पास कि आपके पास पेपर में क्या-क्या आता है और क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल होती हैं। अब हम चलते हैं जो हमारे पास सीबी प्लेटफॉर्म अवेलेबल है और उस सीबी प्लेटफॉर्म के ऊपर क्या रिसोर्स आपके पास अवेलेबल है, रियल में आपका ये पेपर कैसा दिखता है। तो उसके लिए हम एक सीबी प्लेटफॉर्म में जाके एक पेपर असेस कर लेते हैं ताकि हमें आइडिया हो कि how our paper look likes. So let me share with you. देखें, ये एक दोबारा इसको एक्सेस करते हैं। सो, आपके पास जब आप अपने माई ACCA को लॉगिन करेंगे तो आपके पास इस तरह का एक, let me log in again. Meanwhile आपको सवाल पूछना है तो आप सवाल पूछ सकते हैं जितने में मैं इसे लॉगिन कर लूँ।
सर इसमें थ्योरी कितनी एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस पेपर में?
देखिए, हर ACCA के पेपर में आप थ्योरी का इनिशियल मार्जिन रखते हैं फिफ्टी फिफ्टी।
हम्म।
ये फिफ्टी परसेंट थ्योरी आएगी, फिफ्टी परसेंट आपकी कैलकुलेशन आएगी। तो ये इस पेपर में भी अब एमसीक्यूज में भी थ्योरी होगी, लाइक वाइज आपके पास जो एमटीक्यूज आएंगे उसके अंदर भी थ्योरी होगी, और जो ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के सवाल आएंगे उसके अंदर भी आपके पास ट्वेंटी मार्क्स में अच्छी खासी थ्योरी होगी। तो बिल्कुल एफ नाइन जैसा टिपिकल स्ट्रक्चर माइंड में लेकर आप जा सकते हैं। जैसे एफ नाइन के अंदर थ्योरी का फोकस होता है, इस तरह यहाँ पर भी थ्योरी का फोकस हो सकता है।
जी। हम्म।
अब फॉर एग्जांपल पास इज़ टफ, दूसरे पेपर्स के मुकाबले में इज़ बिट टफ, और उसका रीज़न ये नहीं, ऑडिट के मुकाबले में तो आई डोंट थिंक सो कि इतना मुश्किल लगता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर वैरायटी ऑफ टॉपिक्स हैं और कोई टॉपिक ऐसा नहीं है जिसको हम कह सकते हैं कि ये बिल्कुल ही आप बहुत वैरायटी हर टॉपिक के अंदर हो सकती है।
सर इसको पास करना टफ क्यों है ये? ऑडिट ऑडिट से भी ज़्यादा खतरनाक है।
तो जैसे हम F9 के अंदर इन्वेस्टमेंट अप्रेजल को टारगेट करते हैं, तो यहाँ पर परफॉर्मेंस मेजरमेंट वाला एक ऐसा सेक्शन है कि अगर उसको टारगेट कर लिया जाए तो आपके 20 मार्क्स वहाँ से सिक्योर होते हैं।
हम्म हम्म।
फिर कुछ इजी टॉपिक्स हैं जैसे एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग इजी है, 10 नंबर का सवाल वहाँ से यूजुअली आता है, या फिर आप टारगेट कॉस्टिंग को टारगेट कर सकते हैं, वो भी 10 नंबर के लिए बाज़ दफ़ा आ सकता है। लाइफ साइकिल कॉस्टिंग, तो कुछ ईजी एरियाज हैं। वेरिएंस बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन एडवांस वेरिएंस थोड़ा सा ट्रिकी है। अगर प्रैक्टिस की जाएगी और हर टॉपिक की थ्योरी को और न्यूमेरिकल को समझा जाएगा तो ये पेपर पहले अटेम्प्ट में इजीली पास हो सकता है। लैकिंग स्टूडेंट्स की जो होती है वो है lack of practice, in depth knowledge नहीं होती कॉस्टिंग की, बेसिक कॉस्टिंग स्किल्स मिसिंग होती है, उसी पे काम करना।
hmm
अब जैसे फॉर एग्जांपल ACCA की यहाँ पर आप माई ACCA पे जाते हैं तो आपके पास ऑफिशियल रिसोर्सेज में 1 2 3 4, 4 पुराने पास पेपर्स यहाँ पे दिए हुए हैं।
ठीक। हम्म।
इनमें से हम कोई एक पेपर अगर ओपन करते हैं तो हमें अंदाज़ा होगा कि किस तरह से पेपर दिए।
अच्छा सर इसके आंसर नहीं गिवन होते हैं, वो कहाँ से मिलेंगे हमें?
आंसर के लिए ये जो प्रैक्टिस मटेरियल है ना, ये यूजुअली पास पेपर से लिया हुआ होता है, किट से लिया हुआ होता है, तो ये टॉपिक नए नहीं है, ये टॉपिक आपको किट से भी मिल जाते हैं, पास पेपर से भी मिल जाते हैं।
ठीक।
जो मॉक एग्जाम दिया हुआ होता है उसके आंसर अवेलेबल नहीं होते, उसके लिए आप ट्यूटर को वो मॉक एग्जाम देंगे कि ट्यूटर आपको वो मॉक एग्जाम चेक करके या डी ब्रीफ करके आपको बताएगा कि जी आपके एग्जाम में क्या-क्या प्रॉब्लम आई थी।
हम्म। ठीक है।
ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल ये मैंने प्रैक्टिस एग्जाम खोला तो इसके अंदर इन्होंने एमसीक्यूज वगैरह नहीं दिए हुए, डायरेक्ट सेक्शन सी से स्टार्ट किया हुआ है। तो यहाँ हम नेविगेटर पे जाएंगे तो आप यहाँ देखेंगे दो लास्ट सेक्शन सी टाइप के यहाँ पर क्वेश्चन दिए हुए।
हम्म।
And this the following scenario relates to 3 questions. इस फंक्शनैलिटी से स्टूडेंट नॉर्मली यूज टू होते हैं कि ये फंक्शनैलिटी क्या दी हुई है, पूरा सिनेरियो दिया हुआ है और इसके साथ आपके पास पहला थ्योरी का सवाल 20 मार्क्स के क्वेश्चन में explain the main principle of activity based budgeting. अब बजटिंग में से 5 नंबर की थ्योरी है, बजटिंग की डिफरेंट टेक्निक्स हैं, उसने यहाँ पर एक टेक्निक पूछी हुई है कि एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग क्या है, उसको आपको डिस्कस करना है। तो ये रिस्पॉन्स शीट क्योंकि थ्योरी का सवाल है तो लाइकवाइज रिस्पॉन्स शीट आपको क्या दी गई है थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि आपको यहाँ पर टाइपिंग करनी है, तो रीजनेबल टाइपिंग स्पीड आपकी रिक्वायर्ड है इस पेपर के लिए।
ठीक है।
अब इसी सवाल में जो दूसरा पार्ट पूछा गया तो वहां पर यहाँ पर कुछ कैलकुलेशंस आ गई। Calculate any spare capacity or shortage in the hours required to meet the expected monthly output. तो यहाँ पर आपको कैलकुलेशन करनी है, इसलिए आपको यहाँ पर एक्सेल का फॉर्मेट दिया हुआ है कि आपको ये 8 मार्क्स की कैलकुलेशन यहाँ पर परफॉर्म करनी है।
इसी तरीके से आपके पास जो तीसरी रिक्वायरमेंट है सेवन मार्क्स की, अब देखें यहाँ, पहली रिक्वायरमेंट थ्योरी की थी, दूसरी रिक्वायरमेंट कैलकुलेशन की थी, तीसरी रिक्वायरमेंट भी थ्योरी की। यानी कि अगर थ्योरी की वेटेज देखी जाए तो 20 नंबर के सवाल में मेजोरिटी उसने यहाँ पर थ्योरी पूछी हुई। और ये थ्योरी जो है पार्ट बी से कनेक्ट की हुई है कि पार्ट बी में अगर आपने कुछ फाइंडिंग्स की है तो उसकी इम्प्लीकेशन यहाँ पर डिस्कस करनी है और ये भी थ्योरी रिस्पॉन्स यहाँ पे दिया हुआ है जिसके अंदर हम आंसर करेंगे।
सो ये क्वेश्चन परफॉर्मेंस मैनेजमेंट से है ये वाला।
ये जो पिछला भी क्वेश्चन आया था बजटिंग और परफॉर्मेंस मेजरमेंट से था। अब यहाँ पर अगला जो वो बजटिंग से ज्यादा फोकस कर रहा था, यहाँ पर जो सवाल आया ये परफॉर्मेंस मेजरमेंट का, टिपिकल परफॉर्मेंस मेजरमेंट का सवाल जो आता है ट्वेंटी मार्क्स के लिए, और ये डिविजनल परफॉर्मेंस मेजरमेंट का सवाल है, इसलिए यहाँ पर हमें दो डिवीजन्स के बारे में डेटा दिया हुआ है, न्यूमेरिकल उसके profit and loss, number of order, customer complain, staff turnover, और यहाँ पर हमें एक न्यूमेरिकल पूछा गया है for each of the division calculate the return on investment calculation. Return on investment का एक सिंपल सा फॉर्मूला है, अगर वो किसी को आता है तो वो ये दो नंबर तो आराम से ले सकते हैं। फिर दूसरी रिक्वायरमेंट है the amount of bonus will each of the manager will receive, क्योंकि होता ये है कि जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है उसको टारगेट बनाया जाता है बोनस के लिए, तो अगर आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का टारगेट सेटिस्फाई कर देंगे तो ऑर्गेनाइजेशन उस पर्टिकुलर मैनेजर को बोनस देगी, तो वो ये रिक्वायरमेंट है। अब ये आ गया न्यूमेरिकल, उसके बाद यहाँ पे गया गया कि जी परफॉर्मेंस को असेस करना है using your answer to part A and data provided. तो यहाँ पर आपको फाइनेंशियल डेटा दिया हुआ है, रेशियोज निकलेंगी, नॉन फाइनेंशियल डेटा दिया हुआ है उसका कंपैरिजन किया जाएगा और यहाँ पर हम अपनी कमेंट्री लिखेंगे। इसलिए यहाँ पर एक आपको थ्योरी लिखने के लिए जो स्पेस दिया गया है, साथ ये बताया गया है there are four marks available for calculation, whatever calculation you want to perform, and eight marks for discussion. तो मेनली मेजॉरिटी थ्योरेटिकल स्टफ यहाँ पर भी है। उसके बाद फ्लैट थ्योरी का सवाल कि जो हमने आर ओ आई कैलकुलेट किया है या हम जो और रेशियोज कैलकुलेट करेंगे वो उसकी सूटेबिलिटी के बारे में मोस्ट ऑफ द टाइम पूछा जाता है कि उसकी सूटेबिलिटी क्या होगी, वो अच्छा है बुरा है, उसके प्रॉज एंड कॉन्स क्या हैं। जब भी किसी टेक्निक के बारे में बात की जाए और एक से ज़्यादा टेक्निक अवेलेबल हो तो वी शुड रिमेंबर दैट कि एग्जामिनर उसके advantages, disadvantages, pros and cons के बारे में हमसे पूछता है नॉर्मली। अब अगर हम इसके एमसीक्यूज और एमटीक्यूज को अगर फोकस करना चाहें, उसको देखना चाहें, तो वो भी एक पेपर मैं यहाँ से एक्सेस कर लेता हूँ। लेटेस्ट जो अभी प्री मॉक हमने यहाँ से किया था उसको हम एक्सेस कर लेते हैं सितंबर के लिए। तो।
आपको सेक्शन ए का भी आइडिया हो जाएगा, सेक्शन बी का भी आइडिया हो जाएगा। तो सेक्शन ए में देखें हमारे पास न्यूमेरिकल प्लस थ्योरी। तो अब पहला सवाल हमारे पास आया थ्रूपुट अकाउंटिंग से रिलेटेड, और ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है थ्रूपुट अकाउंटिंग का। What is the return per bottleneck hour for the product. इसका एक फॉर्मूला है रिटर्न कैलकुलेट करने का, और वो फॉर्मूला अगर याद है तो इजीली हम यहाँ से डेटा उठाकर ये सवाल अटेम्प्ट कर सकते हैं। Likewise now there is a theory question, और ये थ्योरी क्वेश्चन बजटिंग से रिलेटेड है। Which two of the following are advantages of introducing a beyond budgeting approach. तो कुछ थ्योरी कुछ कैलकुलेशन। अगेन हमारे पास एक थ्योरी का सवाल, ये भी बजटिंग से रिलेटेड है, थ्योरी का क्वेश्चन। शुरू में हमारे पास इंफॉर्मेशन सिस्टम से रिलेटेड जो थ्योरी के चैप्टर्स दिए हुए वहां से सवाल पूछा गया है थ्योरी से रिलेटेड। तो अब तक थ्योरी के सवाल एमसीक्यू। अब ये कैलकुलेशन का सवाल आ गया। ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अ, अगर कोई प्रोसेस करती है और उसके अंदर फर्दर प्रोसेसिंग डिसीजन लेना है तो उसमें हमें कैलकुलेट करना है बेनिफिशियल होगा या नहीं होगा। लाइफ साइकिल कॉस्टिंग के बारे में थ्योरी का question. So as you can see theory यहाँ पर भी डोमिनेट कर रही है। अब अगर हम सेक्शन बी टाइप क्वेश्चन पे चलते हैं तो यहाँ पर हमारे पास अब ये section B type question costing के एरिया से एक दस नंबर का सवाल आता है। तो यहाँ पर इसने कॉस्टिंग का एक एरिया टेस्ट किया इस प्री एग्जाम में, which is target costing approach. अब एक कॉमन सिनेरियो हमारे पास अवेलेबल है और इस कॉमन सिनेरियो से रिलेटेड हमारे पास पांच सवाल होंगे। Which two of the following, अब ये पहला थ्योरी का सवाल है, दो थ्योरी के सवाल हो सकते हैं, तीन थ्योरी के सवाल हो सकते हैं, तीन न्यूमेरिकल हो सकते हैं, दो थ्योरी हो सकते हैं। तो ऑल टुगेदर इसी स्टाइल के अंदर एग्जाम के अंदर चीजें पूछी जाती हैं नॉर्मली। अच्छा, जो ACCA की वेबसाइट के ऊपर रिसोर्स अवेलेबल हैं, टेक्निकल आर्टिकल्स हैं या जो भी डॉक्यूमेंट्स ACCA की वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, एग्जाम टिप्स अवेलेबल हैं, उनको भी फोकस करना चाहिए। स्टूडेंट नॉर्मली उसे नहीं पढ़ के जाते, उससे हमें ये आइडिया होता है कि एग्जामिनर टीम आपको क्या टिप्स दे रही है, क्या एडवाइस दे रही है। आपको पता होना चाहिए क्या क्या चीज़ें आपके सिलेबस में हैं और उसको आप किस तरीके से कवर करेंगे। Study text is very important कि आप एक अच्छा सा स्टडी टेक्स्ट पढ़ें। अब आपकी चॉइस होती है कि आप कैपलान पढ़ लें या बीपीपी पढ़ लें। अगर आप बुक रीडिंग करना आपकी हैबिट है तो आप बीपीपी पे जाएं। अगर आप बुक रीडिंग करना इतना अच्छा नहीं समझते तो फिर आप ईजी वाला ऑप्शन अडॉप्ट करें, फिर आप कैपलान को अप्रोच करें, वहाँ से आप अपनी थ्योरी भी अच्छी करें। साथ आपको सीबी प्लेटफॉर्म के ऊपर प्रैक्टिस करनी है, रिवीजन किट भी आप कैपलान की इस्तेमाल करें। One revision kit more than enough, उसको आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि पास पेपर में किस तरह से सवाल पूछे जा चुके हैं। किट के अंदर सारे पास पेपर्स मेजॉरिटी अवेलेबल होते हैं, तो एक्स्ट्रा पास पेपर्स की वहां ज़रूरत पड़ेगी जब किसी टॉपिक पर हमारे पास सवाल ज़्यादा मौजूद ना हो, तो फिर हम पास पेपर से रेफर करके चेक करते हैं कि जी ये अगर मुझे और प्रैक्टिस करनी है तो फिर आपके पास पास पेपर में फर्दर आपको क्वेश्चंस वहां से मिल जाते हैं।
तो स्टडी टेक्स्ट हो गया, लेक्चर्स हो गए, स्टडी टेक्स्ट हो गए, आप नोट्स इस्तेमाल कर सकते हैं अपने ट्यूटर के, इसी तरीके से आप रिवीजन किट इस्तेमाल करेंगे, सीबी प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करेंगे, तो अफेक्टिवली आपके पास तैयारी अच्छी हो जाती है। अब जो सिलेबस आपका है, जो टॉपिक्स आपको इनिशियली बताए गए थे, उन टॉपिक्स की थोड़ी सी यहाँ पे डिटेल बताई, बताई जा रही है। फिर एक्सटेंसिव स्टडी गाइड के अंदर इसकी फर्दर डिटेल होती है। पहला हमारे पास जो सेक्शन है information technologies system for organisational performance, इसमें हमारे पास managing information, sources of information, primary data क्या होता है, सेकेंडरी डेटा क्या होता है, information system and data analytics, जैसे बिग डेटा के बारे में मैंने बताया। फिर हमारे पास कॉस्टिंग टेक्निक्स आ गई, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग जो कि एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का एडवांस वर्जन है, टारगेट कॉस्टिंग एक नई टेक्निक है, लाइफ साइकिल कॉस्टिंग एक नई टेक्निक है, थ्रूपुट अकाउंटिंग एक नई मैनेजमेंट अकाउंटिंग टेक्निक, और इन्वायरमेंटल अकाउंटिंग एक पूरा थ्योरी का टॉपिक। फिर हम आ जाते हैं डिसीजन मेकिंग पे, जो कि ज़्यादातर न्यूमेरिकल टॉपिक है। Relevant costing, relevant cost of material कैसे निकालेंगे, लेबर कैसे निकालेंगे, ओवरहेड्स की रेलेवेंट कॉस्ट कैसे निकलेगी, cost volume profit analysis, break even कैसे निकालते हैं, मार्जिन ऑफ सेफ्टी कैसे निकालते हैं। बेसिक एक प्रोडक्ट का तो पहले पढ़ चुके हैं, यहाँ पर पढ़ेंगे multi product break even analysis कम से कम दो का। फिर लिमिटिंग फैक्टर में सिंगल लिमिटिंग फैक्टर आपको पहले पढ़ाया जा चुका होता है, यहाँ पढ़ेंगे लीनियर प्रोग्रामिंग, यानी कि दो लिमिटिंग फैक्टर एटलीस्ट होंगे तो कैसे डिसीजन लिए जाते हैं। प्राइसिंग के बारे में पढ़ेंगे, one of the important topic कि ऑर्गेनाइजेशन को प्राइस कैसे सेट करनी चाहिए। अगर ऑर्गेनाइजेशन एक नई प्रोडक्ट लॉन्च करती है तो लो प्राइस के साथ जाना चाहिए या हाई प्राइस के साथ जाना चाहिए। प्राइसिंग की मल्टीपल टेक्निक्स क्या होती हैं, वो कौन से फैक्टर्स होते हैं जिसको देखकर आप अपनी प्राइस एडजस्ट करते हैं, चेंज करते हैं। आउटसोर्सिंग, मेक और बाय डिसीजन, आप खुद बनाएँ प्रोडक्ट या कहीं से आउटसोर्स करते हैं। Risk and uncertainty, expected value क्या होती है, सेंसिटिविटी एनालिसिस क्या होता है, ये एफ नाइन के अंदर भी रिस्क एंड अनसर्टेनिटी का कुछ पोर्शन कवर होता है। फिर आ जाते हैं बजटिंग के ऊपर। तो बजटिंग में आते हैं budgeting system and types of budget, quantitative techniques, as I told you, regression analysis, correlation, time series, learning curve. फिर आ जाती है variances, mix and yield variance, sales mix and sales quantity variance, ये नए टॉपिक्स हैं। प्लानिंग एंड ऑपरेशनल वेरिएंस, ये भी पेपर में लाजमी आता है। वेरिएंस की परफॉर्मेंस एनालिसिस। फिर अगला सेक्शन हमारे पास आता है performance analysis in private sector, divisional performance and transfer pricing, not for profit की कैसे परफॉर्मेंस मेजरमेंट करते हैं, उसमें क्या-क्या हर्डल्स आते हैं।
एक्सटर्नल कंसिडरेशन और आखिर में जो एम्प्लॉयबिलिटी वगैरह की चीज़ें हैं उससे related use computer technology to efficiently assess and manipulate relevant information, relevant response option जो आपको <coughs> दिए हुए होते हैं उस पर कैसे काम करते हैं, नेविगेट विंडोज, कंप्यूटर स्क्रीन, ये सब हमें बेसिकली पता होता है। कोई सिलेबस का पार्ट नहीं है, लेकिन इसको सिलेबस में इसलिए दिया गया है ताकि स्टूडेंट को ये पता हो कि ये भी एक इंपॉर्टेंट टेक्निक है जिसके ज़रिए आप अपने पेपर को इफेक्टिवली जो है यूज़ करते हैं। उसके बाद एक डिटेल स्टडी गाइड जो कि बुक के अंदर भी कवर होती है, इससे आपको आइडिया होता है कि किस टॉपिक को आपको कितनी डेप्थ में जाकर पढ़ना है, क्या क्या चीज़ें कवर करनी है। लाइकवाइज अगर एक नज़र हम ACCA की वेबसाइट पर डालें और वहाँ देखेंगे हमारे पास टॉपिक वाइज कितने टेक्निकल आर्टिकल्स अवेलेबल हैं और क्या क्या रिसोर्सेज अवेलेबल हैं और कौन कौन से टेक्निकल आर्टिकल्स आपको पढ़ने हैं वहाँ जाकर, जो कि लाजमी मैं अपने स्टूडेंट्स को एडवाइस करता हूँ कि टेक्निकल आर्टिकल इज मस्ट, जो कि लाजमी पढ़ने चाहिए। So if you can see here that that जो भी हमारे पास टॉपिक्स दिए हुए हैं उन टॉपिक के हिसाब से टेक्निकल आर्टिकल्स दिए हुए हैं। जैसे अगर सेक्शन ए को देखा जाए तो यहाँ पर हमारे पास बिग डेटा वन पहला टेक्निकल आर्टिकल, दूसरा टेक्निकल आर्टिकल, इंफॉर्मेशन सिस्टम पे टेक्निकल आर्टिकल, बी टेक्निक पे एबीसी पे article, target costing, life cycle costing, throughput costing, environmental management accounting. अब कोई भी एक टेक्निकल आर्टिकल पढ़ लिया तो उसका मतलब है वो टॉपिक आपको अच्छे से लेक्चर के साथ कवर हो जाता है। प्राइसिंग के ऊपर दो टेक्निकल आर्टिकल दिए हुए हैं, relevant costing, cost volume profit analysis, यानी कि मेजॉरिटी टॉपिक्स के ऊपर यहाँ पर टेक्निकल आर्टिकल्स हमारे पास हैं। Regression, correlation, time series, learning curve, material mix and yield variance, ये सब डाउनलोडेड फॉर्म में आपके पास कॉपी अवेलेबल होगी, उसको आप वहाँ से देख सकते हैं। बैलेंस स्कोर कार्ड आ गया, बिल्डिंग ब्लॉक आ गया, divisional performance measurement, transfer pricing, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई। और जो हम आपको लाइव क्लासेस के साथ साथ जो रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करेंगे तो उसके अंदर आपके पास हमारे पोर्टल पर आपको क्विजेज मिलेंगे हर टॉपिक के साथ, हर टॉपिक के साथ आपको असाइनमेंट सॉल्व करने को दिए जाएँगे और जो लेक्चर्स आपके पास अवेलेबल होंगे इजी टू एक्सेस, आपको पास्ट पेपर सारे question and answer downloadable form में दिए जाएँगे, आप सारे पास्ट पेपर एक्सेस कर सकते हैं। बुक्स वगैरह की सॉफ्ट कॉपी, किट वगैरह की सॉफ्ट कॉपी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। नोट्स आपको समरी नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाएँगे ताकि आप पहली अटेम्प्ट के अंदर इस पेपर को ईजिली जो है वो सक्सेसफुली, इजीली और अच्छे मार्क्स के साथ पास कर सकें।